Hello students, welcome to Geometry School. Students, एक नई सीरीज में आपका स्वागत है। सीरीज का नाम क्या है? संकल्प। संकल्प सीरीज, स्टैटिक जीके की संकल्प सीरीज, इंग्लिश की संकल्प सीरीज और आपका मैथ्स की। और बेसिकली संकल्प हम RIMC में सिलेक्शन का ले रहे हैं। This is a pledge, ये एक प्लेज है जिसमें RIMC, RMS, सैनिक, यूपी सैनिक, जो भी स्कूल एंट्रेंस टेस्ट हैं जो आपके दिसंबर और जनवरी में होने वाले, आने वाले 5 से 6 महीने बाद, तो उसमें ये सारी सीरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी और तब तक ये चलेंगी। तो बेसिकली अगर इसको कहें तो ये जीत की तैयारी है। जीत कौन सी जीत? सिलेक्शन की जीत। ये एक प्रकार से सिलेक्शन की जीत है। मंडे, मंडे को स्टैटिक जीके पूरा शेड्यूल भी मैं आपको, हमारी वीडियो हमारे प्लेटफॉर्म पे अपलोड हो चुका है। आपको करना क्या है, आपको अगर जीत हासिल करनी है, अगर आपको विन, विनर बनना है तो आपको ये टाइम टेबल को फॉलो करना होगा। टाइम टेबल कौन सा? ये टाइम टेबल। इसको आपको क्या करना है, हार्डली हम डेली आपके 10 से 15 मिनट्स लेंगे, 10 से 15 मिनट्स बस। आपको 15 मिनट्स हमारे प्लेटफॉर्म पे देने हैं और इन वीडियोज़ को देखना है डेली। जैसे ही आप इन वीडियोज़ को देखेंगे तो इंडिविजुअल कट ऑफ नहीं रुकेगी आपको सिलेक्शन में। मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ इससे सिलेक्शन हो जाएगा, इनसे सिलेक्शन नहीं, लेकिन आपको एज जरूर मिलेगा, अच्छा खासा एज मिलेगा आपको, अच्छी खासी आपको सपोर्ट मिलेगी। बहुत सारे क्वेश्चंस आप चुटकियों में कर पाएंगे एग्जाम में। जीके हो, मैथ्स हो, सब में आपको कुछ ना कुछ यहाँ से फायदा मिलेगा। और बहुत ज़्यादा लंबा समय आपका नहीं लूँगा, 10 मिनट्स की, अराउंड 10 टू 12 मिनट्स की वीडियो रहेंगी। स्टैटिक जीके में 10 टू 11 क्वेश्चंस मैं आपको दिया करूंगा, सो that बहुत ज़्यादा नहीं, 25-30 क्वेश्चन नहीं, क्योंकि सीरीज बहुत लंबी चलनी है, 5 से 6 महीने कंटिन्यूस सीरीज चलनी है, तो बहुत ही परफेक्ट क्वेश्चंस का एक सेट आपको मिलेगा। लाइव क्लास हमारे प्लेटफॉर्म से कैसे ज्वाइन कर सकते हैं आप, चाहे RIMC की लाइव क्लास हो या आपकी RMS लाइव क्लास हो, all India Sainik school entrance, Jawahar Navodaya Vidyalaya, UP Sainik school या किसी भी एंट्रेंस टेस्ट की हो, तो आपको क्या करना है, इन नंबर पे कॉल करना है। इस नंबर पे कॉल कर लीजिए, इस नंबर पे कॉल कर लीजिए, इस नंबर पे कॉल कर लीजिए, वहां से पूरी लाइव क्लास का डिटेल शेड्यूल लीजिए, कैसे लाइव क्लास होते हैं, क्योंकि लाइव क्लास में और भाई यूट्यूब में अंतर तो है, बहुत अंतर है। क्लियर? टू लाइव क्लासेस आपको फ्री मिलेंगी और बाकी आपको फिर उसको फिर आप जज करेंगे कि आपको कंटिन्यू करना है कि नहीं। लाइव क्लास या और भी डेमो, हॉस्टल, रिकॉर्डेड, ये भी चीज़ें लेनी हो तो हमारी वेबसाइट से आप ले सकते हैं। फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रखा है, मैं कहूँ फाउंडेशन बैच को स्टार्ट होने को 10 से 15 दिन हो गए हैं। अभी अगर आपने नहीं ज्वाइन किया तो अभी भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। फाउंडेशन बैच में सिलेक्शन आपका बेहद पक्का हो जाता है, RIMC में दिसंबर जो आपका एग्जाम आएगा। चलिए आज का क्वेश्चन नंबर 1, मैंने फिर बता रहा हूं, मैं बहुत ही selected question RIMC, Sainik, military school सबके लिए स्टैटिक जीके का बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, सो that आपको डायरेक्ट हिट करे एग्जाम में। Where is the Jelepla pass located? तो RIMC में भी इस बार पास आया था, तो पास जो होते हैं वो आते हैं। जिलिपला पास कहाँ स्थित है? सिक्किम हिमालय। तो basically it is located in Sikkim, Tibet के पास। तो correct answer is option number B. Correct answer is option number B. Ten question कराऊंगा, ज्यादा नहीं। सिक्किम वही राज्य है जो भारत का पहला ऑर्गेनिक स्टेट बना था। भारत का पहला ऑर्गेनिक स्टेट कौन सा है? सिक्किम। सिक्किम की कैपिटल क्या है? गैंगटॉक। ये आपको ध्यान रखना है कुछ चीजें। चलिए, where is the central water and, important question है भाई, central water and power research station, central water and power research station कहाँ लोकेटेड है? ये है आपका खड़कवासला। खड़कवासला। और खड़कवासला कहाँ है? खड़कवाला वासला है आपका महाराष्ट्र में, पुणे के पास। ठीक है, महाराष्ट्र राज्य भी आपको याद रखना है, पुणे भी याद रखना है और ये भी याद रखना है। क्लियर? ये तीनों चीजें आपको याद रखनी है। खड़कवासला, ठीक है, महाराष्ट्र में। ऐसा ही एक RIMC में 4 जून 2022 को पेपर हुआ, उसमें central rice research institute CRRI, ये आपका कड़ी उड़ीसा कटक में है। तो दोनों नाम से सेम है, central rice research institute, central water and power research station. ठीक है, ये क्वेश्चन इस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए आज का right answer is option number A. Which one of the following lakes in India has the highest water salinity? ये वर्ड है देखिए, salinity, salinity, salinity means salt, salt है। तो ये क्वेश्चन तो आ, ठीक है, तो सॉल्ट आ गया, तो सॉल्ट में आप क्या मार्क करेंगे? सांबर। सांबर में हाईएस्ट सैलिनिटी है। और सांबर कहाँ है ये भी आपको पता होना चाहिए, it is located in Rajasthan. Rajasthan क्या है? सबसे बड़ा राज्य भारत का क्षेत्रफल एरिया वाइज। साथ में आपको इसको भी नहीं भूलना, चिल्का लेक। बस चिल्का लेक क्या है? उड़ीसा में एक तो, और ये लार्जेस्ट एशिया की ब्रैकिश वाटर लेक है, ब्रैकिश खारे पानी की, ठीक है, ब्रैकिश, ये सॉल्ट वाटर है एंड this is brackish. ये दोनों को अंतर, दोनों में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। It is brackish water lake, it is salt water lake. चलिए, which of the following divides India into northern and southern part? Northern and southern part, clear? तो इंडिया के जो आपके, ये आपका जो पूरा एकदम यहां से पूरा ये जो होता है, ठीक है, तो ये जो पोर्शन है वो, ये नीचे वाला साउदर्न हिस्सा हो गया इंडिया का और ऊपर वाला हो गया आपका नॉर्दर्न वाला, ठीक है। तो इनमें से कौन सी जो लैटिट्यूड्स, कौन सा लैटिट्यूड है भारत को साउदर्न और नॉर्दर्न पार्ट्स में डिवाइड करता है? देखिए लैटिट्यूड्स बोला है मैंने, लॉन्गिट्यूड्स आपकी वर्टिकल लाइंस होती हैं, लैटिट्यूड आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन होती है। और इक्वेटर एक ऐसा लैटिट्यूड है जो पूरे अर्थ को, पूरे अर्थ को दो पार्ट में डिवाइड करता है, नॉर्दर्न एंड साउदर्न। लेकिन यहाँ पे अर्थ की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे तो सिर्फ भारत की बात हो रही है, इंडिया की बात हो रही है। तो, तो यहाँ पे इंडिया की बात हो रही है, तो इंडिया को कौन सा लैटिट्यूड है जो आपका नॉर्दर्न और साउदर्न पार्ट में डिवाइड करता है, that is Tropic of Cancer, Tropic of Cancer. और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का जो लोकेशन है वो क्या है? Twenty three degree, twenty three point five degree north, twenty three point five degree north, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। क्लियर भाई? जीरो डिग्री जैसे आपका इक्वेटर हो गया, ऐसे twenty three point five degree north. Clear. साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है तो इक्वेटर किन किन भारत के राज्यों से गुजरती है, ये जो sorry Tropic of Cancer, Tropic of Cancer किन किन स्टेट से होके गुजरता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। कौन कौन से है मैं लिख दे रहा हूं, बिल्कुल एकदम इनको एक एक करके याद कर लेना है। Number one is Gujarat. Gujarat में जस, जसदान जो है वहां से जाता है, लेकिन आपको सिर्फ राज्य याद रखने हैं। राजस्थान नंबर दो, राजस्थान से जाएगा। नंबर तीन छत्तीसगढ़, सॉरी मध्य प्रदेश भी आ जाएगा पहले। फिर नंबर चार छत्तीसगढ़, सी एच ए, मैं, मैं सी एच डबल टी लिख रहा हूँ, छत्तीसगढ़। आ, नंबर पांच झारखंड, मैं ये शॉर्ट में लिख रहा हूँ झारखंड। वेस्ट बंगाल, आ, आपका त्रिपुरा और मिजोरम। बस ये आपको याद रखने हैं। क्लियर? ये याद रख, कितने हो गए? One two three four five six seven eight. तो Tropic of Cancer passes through how many states of India, that is eight state. आपको नाम भी इनके पता होने चाहिए कौन कौन से। क्वेश्चन आएगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है, तो आप वहां फिर कंफ्यूज हो जाओगे। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न तो भारत से जाता ही नहीं, इक्वेटर कोई मतलब नहीं है, ठीक है। चलिए तो चलिए next question, which city is more eastern. देखिए अब ये इंडिया के मैप में आरआईएमसी से बहुत क्वेश्चन आते हैं भाई, आरआईएमसी आरएमसी से खूब क्वेश्चन आते हैं। ईस्टर्न, अगर आपको ये नहीं पता कि भाई कौन सा राज्य कहाँ पे ईस्ट में है वेस्ट में, तो कंफ्यूज हो जाओगे। भोपाल तो मध्य में हो गया, मध्य प्रदेश की राजधानी। नागपुर और पुणे महाराष्ट्र में हो गए, और महाराष्ट्र आपका किधर है? वेस्टर्न की तरफ, वेस्टर्न कोस्ट है, मालाबार कोस्ट इसको बोलते हैं, ठीक है, क्लियर, ठीक है। और तो आपका कौन सा बचा? झारखंड, कैपिटल रांची। तो correct answer is Ranchi. Ranchi क्या है? मोर ईस्टर्न है भाई, मोर, ऐसा नहीं झांसी, झांसी सबसे ज्यादा, इनमें इनमें सबसे ज्यादा ईस्टर्न कौन सा है? तो रांची है, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको ध्यान रखने हैं, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। हॉस्टल के थ्रू अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, हमारे हॉस्टल फैसिलिटी को जो विजिट कर सकते हैं, हॉस्टल कैंपस को विजिट करिए, वहां से अपना पूरी डिटेल लीजिए। इस नंबर पे कॉल करके हॉस्टल के बारे में भी आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। ये क्वेश्चन अभी आरआईएमसी में आया था, लेकिन क्वेश्चन दूसरे तरह का था, ये क्वेश्चन दूसरा है। The reservoir Govind Ballabh Pant Sagar, ठीक है, गोविंद बल्लभ पंत सागर रिजर्वेयर है, ये located on which river. The question आया था किस राज्य में, बट यहाँ पे आपको बताना किस रिवर पे है, क्योंकि क्वेश्चन ये भी आ सकता है रिवर पे किस पे। तो रिवर कौन सा है? रिहांड, रिहांड रिवर, और इसलिए इसको रिहांड डैम भी बोलते हैं।
इसको रिहांड डैम भी बोलते हैं, ठीक है, रिहांड डैम सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट। तो इसीलिए आपको ये सब याद रखना है। लेकिन अभी RIMC में क्वेश्चन आया था, गोविंद वल्लभ पंत रिजर्वेयर किस राज्य में स्थित है? तो कौन सा हो गया? यूपी, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में है ये। क्लियर? चलिए, D is the right answer. The headquarter of OPEC organisation, पहले तो ओपेक की फुल फॉर्म पता कर लीजिए, organisation of the petroleum exporting countries, OPEC. तो हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये कहाँ है? Capital city of Austria, Austria. Clear? Capital city of Austria वो कहाँ है? वियना। तो ये कहाँ है? वियना। तेहरान ईरान की है, कुवैत की कुवैत सिटी है, अल्जीरिया की अल्जीरियस है, अल्जीयर्स, ठीक है, ये इनकी कैपिटल सिटी भी आपको याद रखनी है। ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रिया दोनों अलग है, ऑस्ट्रेलिया अलग देश है जिसकी कैपिटल कैनबरा है, और, और ये ऑस्ट्रिया है जिसकी कैपिटल वीना है, तो आपको याद रखना है। ये ग्रुप है ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज का, जैसे सऊदी अरब, वेनेजुएला, ये सब इसके पार्ट्स होते हैं जो ऑयल एक्सपोर्ट करते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The blue colour of sky is due to the phenomenon of, तो किस लिए होता है? किस लिए? Scattering. The phenomenon is scattering. D is the right answer. Live class बताया मैंने, इन नंबर पे कॉल करके आप लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। टू लाइव क्लासेस आपको फ्री रहेंगी इन सारे एंट्रेंस का। Sonar is mostly used by, तो सोनार कौन यूज करते हैं? नेविगेटर्स, नेविगेटर्स। और इंपॉर्टेंट is सोनार की फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। What is the full form? Sound navigation and ranging, sound navigation and ranging. Clear? This is the full form of sonar. Understand? चलिए, D is the right answer. The headquarter of Asian Development Bank, जिसको बोलते हैं एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो कहाँ है आपका? फिलीपींस की capital Manila, Manila. The correct answer is Manila. और मनीला क्या है? फिलीपींस की कैपिटल, ये आपको याद रखना है। बैंकॉक थाईलैंड के, सिंगापुर सिंगापुर से, टोक्यो जापान की कैपिटल्स हैं। ये कैपिटल्स आप याद रखना, ये नहीं तो कंफ्यूज कर देंगे। और फिलीपींस आसियान ग्रुप का मेंबर है, आसियान, जिसमें दस कंट्री आते हैं, ASEAN, South East Asian nation, ठीक है, association of South East Asian nation, ASEAN. ये आपको याद रखना है। इस तरह के क्वेश्चन नहीं तो आपको कंफ्यूज कर देंगे, कर देंगे, फिर आपके क्वेश्चन गलत होते हैं, ठीक है। चलिए आ, बर्निंग क्वेश्चन देखते हैं भाई। बर्निंग क्वेश्चन, बर्निंग क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर बर्निंग क्वेश्चन आपने कर लिया तो ये मान के चलिए एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं लेके आता हूँ, बर्निंग क्वेश्चन। देखते हैं बर्निंग क्वेश्चन क्या है। Which of the following is not categorized as classical dance of India? आपको इस क्वेश्चन का जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में देना है, क्योंकि मैं बर्निंग क्वेश्चन है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा क्लासिकल डांस की कैटेगरी में नहीं आता। तो देखते हैं कितने बच्चे इसका जवाब देते हैं, क्योंकि अगर आप ऐसे इंटरेक्टिव सेशन में तैयारी करेंगे तो आपको क्वेश्चन याद भी रहेंगे, कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो क्वेश्चन आपकी एक मेमोरी में सेट हो जाएगा, फिर वो इतनी आसानी से निकलेगा नहीं। और फिर मैं पर्सनली भी चेक करता हूँ क्वेश्चन को, किस बच्चे ने सही दिया है, किस बच्चे ने गलत दिया है, वो भी हम चेक करते हैं। वीडियो अच्छे लगे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक जरूर कर लीजिए, क्योंकि पूरा शेड्यूल आपके सामने रहेगा, पूरा शेड्यूल आपके सामने रहेगा, पूरा चीज़ें आपके सामने आनी है। और फिर आ, वो लंबी सीरीज है, काफ़ी संकल्प है, एक प्रकार से संकल्प लेना है। सब संकल्प लेने के लिए पहले आपको सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक करना पड़ेगा, तभी संकल्प पूरा होगा। क्योंकि वीडियो अगर एक साथ आप देखेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा। फिर तो मैं कहूँगा संकल्प मत लीजिए, जो फिर आपको जो RIMC की लिस्ट में वो दो चार नंबर जीके में फेल, किसी के तेईस नंबर, किसी के चौबीस, कोई पॉइंट फाइव से रह गया, उनमें शामिल हो जाइए फिर तो। ठीक है बच्चों, चलिए कोई भी डाउट हो इन नंबर पे कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। So student, all the best, thanks for watching.